इस हमले पर प्रियंका चोप्रा ने भी एक ट्वीट किया और ट्वीट करके दिल दहला देने वाला खुलासा किया प्रियंका चोप्रा ने बताया कि हमले के सिर्फ पांच ब्लॉक दूर उनका भी घर था जी हाँ बाल बाल बची है अक्ट्रेस प्रियंका चोप्रा प्रियंका ने बताया कि कैसे एक ट्रक ड्राइवर ने लोगों पर ट्रक चढ़ा दिया अक्ट्रिस ने इस हमले की कड़ी निंदा की है बता दें आप लोगों को कि प्रियांका चोप्रा अभी अपने उसी न्यूयोक वाले घर में रह रही है प्रियांका चोप्रा क्वांटिको की अगली सीरीज के लिए शूट कर रही है क्वांटिकों में LX के किरदार के लिए प्रियांका को कई सारे अवार्ड भी मिल चुके हैं जानकारी देदें की हाल ही में प्रियांका ने अपने दो हॉलिवोर्ड प्रोजेक्ट रैप अप किये हैं और क्वांटिकों की अगली सीरीज शुरू की है प्रियांका ने ये भी बताया है कि वो इस हमले से काफी ज्यादा डर गई है और उन्हें बेहत बुरा लग रहा है प्रियांका ने इस हमले में जन लोगों की जान गई है प्रियांका ने उनके प्रती अपनी समवेधनाई भी व्यक्त की है फिनल कार्ट नुस्टेस्ट